पोको ने फाइनली अनाउंस कर दिया यार poco f3 GT यहाँ पे यार इंडिया के अंदर काफी जल्दी लॉन्च होने वाला है। और ये यहाँ पे यार मोस्ट प्रोबेबली 70% चांसेस है कि यार Redmi K40 gaming edition का यहाँ पे रीब्रांड वर्जन होने वाला है। दुबई से आ रहा था, बीच रास्ते में मैंने पकड़ लिया है। तो आज की वीडियो में आपको इसकी अनबॉक्सिंग के साथ साथ एक इनिशियल इंप्रेशन भी देने वाला हूँ, किस तरीके का फोन देखने के लिए मिलता है, क्योंकि इसके अंदर लेटेस्ट वही Dimensity 1200 6 nanometer based वाला 5G processor है, जो कि अभी हमने देखा है realme X7 Max में। लेकिन इसमें खासियत ये है कि यार ये गेमिंग फोन है, तो इसमें आपको गेमिंग ट्रिगर भी देखने को मिलते हैं। बहुत ही मजेदार फोन मुझे लगा है। तो जल्दी से आपको अनबॉक्सिंग दिखाता हूं एंड फिर दिखाता हूं अपना यार इनिशियल इंप्रेशन। लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार नीचे रेड कलर का बटन दबा दीजिए। आपके लिए ही ऐसे ऐसे बॉक्स पकड़ पकड़ के मैं लेके आता रहूंगा और आपको अच्छी अच्छी चीजें बताता रहूंगा। तो ये आपको देखने को मिलेगा Redmi K40 का बॉक्स, और काफी गेमिंग यहाँ पे वाइब देखने को मिल जाती है आपको। हर तरफ फाइटिंग वाइटिंग गेम फोन वगैरह लिखा हुआ है यहाँ पे, इस तरीके से देख पाओगे। Let's see, जल्दी से इसको बाहर निकालते हैं। And yes, high energy warning. तो ये भी यार बॉक्स काफी दमदार बनाया हुआ है। इसको रखते हैं इधर साइड में, और ऊपर लिखा हुआ है game start powered by Redmi। इसमें आपको एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाएगा। अंदर आपको कुछ पेपर वर्क और एक यहाँ पे सस्ता वाला कवर देखने को मिलता है, तो इसमें कोई गेमिंग चीज नहीं है। बाकी ये आपको यहाँ पे फोन रखा हुआ मिल जाएगा, इसको निकाल लेते हैं जल्दी से बाहर। एंड उसके अलावा यहाँ पे आपको अंदर देखने को मिलता है एक 67 वॉट का चार्जर, जो कि येलो एक्सेंट में आता है। अब ये पोको है कि Realme I don't know, लेकिन ये आपको चार्जर देखने को मिलता है। इंटरेस्टिंग चीज ये है कि यार इसमें भी गेमिंग एडिशन वाली आपको येलो कलर में और इस तरीके का आपको ट्रिप मिलता है, जिससे आप इसको लगा के चार्ज करके खेल पाओ बिना किसी प्रॉब्लम के। ये सब चीज रखते हैं, आते हैं यार फोन की तरफ और निकालते हैं फोन को बाहर। ओके, सो फोन को बाहर निकालते ही यार आपको एक फील आती है ज़रूर से वो गेमिंग वाइब वाली। अगर यहाँ पे देखो तो फाइटिंग लिखा हुआ आपको देखने के लिए मिलेगा और एकदम फ्लैश को भी फ्लैश की तरह बनाया हुआ है यहाँ पे। एंड ऊपर आप यहाँ पे देखो कैमरा मॉड्यूल में भी कुछ लिखा हुआ देखने को मिलता है, फ्रीजिंग स्पीडेस्ट इस तरीके का लिखा हुआ है। अनबॉक्सिंग देख के आपको तो देखा ही होगा यार क्या मस्त पीछे से यहाँ पे आपको फोन देखने के लिए मिलता है। लिटरली काफी अच्छा सटल गेमिंग डिजाइन आपको यहाँ पे दिया हुआ है। हाँ, हालांकि ये फाइटिंग वगैरह लिखा हुआ, फ्रीजिंग स्पीडेस्ट लिखा हुआ इतना नहीं होता तो ना और थोड़ा अच्छा यहाँ पे लगता, थोड़ा और प्रीमियम टोन आ जाती इसकी, लेकिन काफी अच्छा है, मुझे यार कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अच्छा है कि यार डेयर टू लीव वगैरह बड़ा बड़ा नहीं लिखा है और वो चीज़ होनी भी नहीं चाहिए यार किसी फोन में, मुझे ऐसा लगता है। बाकी यहाँ पे आपको बैक ग्लास देखने को मिलता है, गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन के साथ आता है। एंड सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इसका फ्रेम जो है वो मेटल का आपको देखने के लिए मिलता है। और I think यार अगर ये 25-30 हजार में आता है तो यही एक फोन होगा जिसके अंदर मेटल का फ्रेम आपको देखने के लिए मिलेगा। काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज है और मेटल सॉलिड अच्छा आपको बैक भी देखने को मिलता है प्रीमियम ग्लास वाला। बाकी वेट की बात करें तो 205 के ग्राम आसपास वेट है, लेकिन इसके अलावा वेट बैलेंस अच्छा किया हुआ है और उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी कि वेट बैलेंस बेकार है या कुछ हैवी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और काफी पतला भी फोन यहाँ पे रखा हुआ है। इसी चक्कर में यार पता नहीं क्यों 3.5 mm जैक गायब हो गया। सोचो गेमिंग फोन के अंदर से भी जैक गायब हो जाता है, तो किस तरीके का गेमिंग फोन है I don't know, लेकिन इसके अंदर जैक गायब हो गया है, लेकिन इसके अंदर आपको दो ट्रिगर मिलते हैं। आपको उसको निकालने के लिए इस तरीके का बटन है, टच करोगे और दो ट्रिगर बाहर निकल जाएंगे और आप इनको बंद करके बाहर भी कर सकते हो। एक काफी अच्छी टेक्नोलॉजी इसके अंदर लगाई हुई है और लिटरली यार बहुत ही मजा आया इसमें गेमिंग में। आगे मैं आपको वो चीज बताता हूं, लेकिन यहाँ पे यार लुक्स एंड फील काफी अच्छा देखने को मिलता है। बाकी अगर बात करी जाए यहाँ पे डिस्प्ले की, तो यहाँ पे यार 120 Hz की 6.67 इंच की OLED display यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है। AMOLED से थोड़ी सी नीचे होती है, LCD से बेटर आपको ये देखने के लिए मिल जाती है, लेकिन इसके अंदर भी आपको अच्छे से डीज ब्लैक्स देखने के लिए मिलते हैं, कलर्स वगैरह भी आपको काफी अच्छे इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे विदाउट एनी प्रॉब्लम। Xiaomi की डिस्प्ले यार अच्छी रहती है। थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे यह है कि यार इसकी जो ब्राइटनेस है वो Redmi Note 10 Pro से भी कम है। Redmi Note 10 Pro में I guess आपको 1300 या 1200 की पीक ब्राइटनेस मिलती है, इसमें ओनली 550 निट्स की देखने के लिए मिलेगी। आउटडोर में भी मैंने देखा, इंडोर में भी देखा यार, Note 10 Pro की आपको थोड़ी सी ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है, इसकी थोड़ी सी ब्राइटनेस आपको कम देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पे थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और बेजल्स बहुत ही कम इसके अंदर रखे हुए हैं, ये भी एक काफ़ी धमाकेदार चीज़ है। लेकिन यार ये कैमरा का कटआउट पता नहीं क्यों इस बार बड़ा कर दिया है और मज़ा नहीं आया। Note 10 Pro में इससे छोटा है यार, वो भी थोड़ा सा छोटा होता ना और भी ज़्यादा अच्छा मुझे लगता, पर्सनली मैं अपना बात बता रहा हूँ। बाकी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर इसके अंदर देखने को मिलता है। एंड डिस्प्ले अभी Xiaomi नहीं लेके आ रहा है और बहुत ही फास्ट आपको साइड माउंटेड मिलेगा, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। और यार ये फिंगरप्रिंट अनलॉक करते करते ना मुझे एक बहुत ही अच्छी चीज़ इसकी पसंद आई, वो है इसका हैप्टिक फीडबैक वाली जो Z axis motor है और इसका जो इंप्लीमेंटेशन इस बार किया हुआ है ना, हर जगह पे आपको वो देखने को मिलेगा। चाहे ये जो अनलॉक लॉक मैं कर रहा हूँ इसमें कर करके थोड़े सी यहाँ पे वाइब्रेशन आती है, टाइपिंग करने पे टक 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 टक, आपको बहुत ही अच्छी इंप्लीमेंटेशन करी है। लिटरली मुझे बहुत ही अच्छी इसकी ये जो Z axis motor लगी ना, सबसे ज्यादा बेस्ट पार्ट मुझे यहाँ पे लगा है। डुअल स्पीकर बाई JBL आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं और वो भी बहुत ही फैंटास्टिक साउंड करते हैं, लेकिन हाई वॉल्यूम पे थोड़ा सा डिस्टॉर्शन मैंने महसूस किया है और काफी ज्यादा लाउड हो जाता है, तो इसलिए मुझे लगता है थोड़ा सा डिस्टॉर्ट होने लगता है। कम वॉल्यूम पे तो आपको बहुत ही अच्छा स्मूथिंग साउंड इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। बाकी अगर आगे बढ़े तो MediaTek Dimensity 1200 इसके अंदर देखने को मिलता है। मैंने ऑलरेडी यार X7 Max में इसको टेस्ट करा हुआ है। प्रोसेसर काफी केपेबल है, 870 से थोड़ा सा नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा। स्कोर्स वगैरह भी आप AnTuTu या Geekbench के कंपेयर करोगे तो उसमें भी कम आते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर डे टू डे परफॉर्मेंस की बात करूं तो आपको कोई भी हिकअप्स वगैरह या जिटरीनेस वगैरह MIUI 12.5 के साथ भी कुछ नहीं देखने को मिलता है। बहुत ही स्मूथली यहाँ पे वर्क करता हुआ आपको मिलेगा और बहुत ही अच्छा मुझे यहाँ पे लगा है। लिटरली इसके अंदर तो थोड़ा ज्यादा ऑप्टिमाइज realme X7 Max से मुझे इसमें लगा हुआ है। बाकी अगर यहाँ पे मैं बात करूं गेमिंग की, तो गेमिंग फोन है, दिक्कत लेकिन इसके अंदर भी वही है कि मैक्स सेटिंग आपको अनलॉक नहीं मिलती है। चाहे आपको यहाँ पे COD ही हो, वेरी हाई मैक्स में आप 60 FPS में गेमिंग नहीं कर सकते।
इवन आपका यहाँ पे pubg हो तो उसमें भी आप सिर्फ स्मूथ और एक्सट्रीम तक का ही ऑप्शन मिलता है। बाकी अगर आप स्मूथ से जरा से भी ऊपर बढ़ोगे तो वो एक्सट्रीम वाला ऑप्शन गायब हो जाएगा, किसी में भी आपको नहीं देखने को मिलता है। तो मुझे लगता है यार अगर आप 25-30 हजार में कोई फोन ले रहे हो तो उसमें यार एटलीस्ट यहाँ पे बैलेंस्ड और हाई में भी एक्सट्रीम का ऑप्शन pubg में तो होना ही चाहिए। आप बताओ कमेंट सेक्शन में क्या लगता है आपको, क्योंकि यार मेरा सस्ता फोन जो है Redmi Note 8 Pro अभी भी वो एक्सट्रीम दे देता है स्मूथ में, जो कि 15,000 का है, तो दुगना के फर्क है, तो थोड़ा सा यहाँ पे इंप्रूव होना चाहिए। लेकिन अगर मैं बात करूं गेम प्ले की तो यार एक तो ये जो ट्रिगर बटन इसके अंदर है, इसमें लगा के तो खेलने में बहुत ही मजा आता है और बहुत ही ज्यादा धमाकेदार यहाँ पे लगता है। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा कि रिस्पॉन्सिव नहीं है या कुछ डिले वगैरह हो, वो भी बिल्कुल चीज़ नहीं है। टिक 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 आपको थोड़ा सा फील भी होता है, बहुत ही अच्छा आपको देखने के लिए मिलेगा। बाकी थोड़ा बहुत यार जिटरीनेस मैंने यार COD वगैरह में देखा है खेलते टाइम, और pubg में भी हल्का फुल्का आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो मतलब यार अभी नया प्रोसेसर है तो I think थोड़ा और आपको टाइम देना होगा इसको ऑप्टिमाइज करने के लिए। लेकिन इतना ज्यादा स्मूथ है जैसे स्नैपड्रैगन 870 में मिलता है उतना फिलहाल मुझे अभी तक नहीं मिला है गेमिंग के अंदर। बाकी डे टू डे परफॉर्मेंस में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, चाहे मेमोरी मैनेजमेंट हो, 8 GB RAM मिलती है इसके अंदर बेस वेरिएंट में और बहुत ही स्मूथली वर्क करता है, या ऐप ओपनिंग हो, मल्टीटास्किंग हो, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं देता है। लेकिन उसी के अलावा अगर मैं बात करूं हीटिंग की, तो फ्रंट और बैक में तो बिल्कुल आपको हीटिंग नहीं पता चलेगी, लेकिन यार इसका फ्रेम जो मिडिल वाला मेटल का है इसके अंदर मुझे काफी ज्यादा हीट पता चली है। अगर मैं एज सच टेम्परेचर देख रहा हूं फ्रंट और बैक का तो 41 42 है, जो कि नॉर्मल है मैं कहूंगा। थोड़ा सा आपको रन करो तो उतना हो जाता है हीटअप, स्नैपड्रैगन का भी प्रोसेसर हो जाता है। लेकिन यार जो मिडिल फ्रेम है वो पकड़ने लायक नहीं रहता है, एकदम हाथ में मेरे लगने लगा था जब ये हीटअप हो गया था 42 43, जब ये एंतुतु में शो कर रहा था, मिडिल फ्रेम कुछ ज़्यादा ही हीटअप हो जाता है। तो ये चीज़ थोड़ी सी मुझे खटकी है यार। यहाँ पे आप बिना कवर के यूज़ नहीं कर सकते इसको, अगर आप थोड़ा 1-2 घंटा करो इसके बाद हीटअप हो जाए तो ये चीज़ है। बाकी इसके अंदर CPU throttling भी थोड़ी सी मैंने महसूस करी है MediaTek Dimensity 1200 में, जो कि इसके अंदर ज़्यादा ही है X compare to X7 Max, काफ़ी ज़्यादा थ्रॉटल हुआ था ये यहाँ पे। बाकी overall and all day to day life में तो आपको कोई दिक्कत नहीं देगा, लेकिन ध्यान रखना 870 से ही आपको थोड़ा सा नीचे देखने के लिए मिलता है परफॉर्मेंस के मामले में। बाकी आगे बढ़ते हुए बात करें कैमरास की, तो यहाँ पे यार 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो। क्या यार ये तो चीज यार 15,000 में मिलती है। आप सोचो यार 25 से 30,000 में एटलीस्ट आपको 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड तो देना चाहिए, और साथ ही साथ 5 मेगापिक्सल का मैक्रो तो दे दो यार। यार 2 मेगापिक्सल का मैक्रो में ना क्या है बकवास यार, मतलब आप मान के चलो सिर्फ 2 कैमरा मिलेगा और वो 8 मेगापिक्सल वाला भी है ठीक है, वो भी मान के चलो। 64 मेगापिक्सल वाले की बात करें, कौन सा सेंसर है मुझे अभी तक कोई आइडिया नहीं है, ना ही मुझे इंटरनेट से पता चला है, आपको पता हो तो कमेंट में बताना। लेकिन फोटोज वगैरह काफी अच्छी निकल के आ जा रही है, चाहे इंडोर हो चाहे आउटडोर हो, लाइटिंग वगैरह काफी अच्छे से मैनेज करके रखी है, कलर्स वगैरह बहुत अच्छे आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे, डायनेमिक रेंज बहुत ही अच्छे से यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी।
और एक चीज़ और भी है कि यार अल्ट्रा वाइड से आप मेन कैमरा में शिफ्ट होते हो तो ज़्यादा आपको कलर में डिस्टॉर्शन वगैरह चेंज नहीं देखने को मिलता है। बहुत ही अच्छी इंडोर लो लाइट में भी फोटोज वगैरह बहुत अच्छी आ जा रही हैं, कोई कंप्लेन 64 मेगापिक्सल के साथ नहीं है। 8 मेगापिक्सल वाला यार अल्ट्रा वाइड जैसे कि मैंने कहा 100 आपको देखने को मिलेगा, वो भी ठीक ठाक आपको दे देता है, बस जूम इन नहीं कर सकते आप उसमें, नॉर्मली देखोगे तो अच्छी फोटोज आपको देखने को मिल जाएगी, कलर्स वगैरह भी अच्छे मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पे फ्रंट 16 मेगापिक्सल का आपको कैमरा दिया है और उसकी भी क्वालिटी बहुत ही अच्छी आपको देखने के लिए मिलेगी, कलर्स वगैरह भी बहुत अच्छे से प्रोड्यूस करता है। लो लाइट हो गया या आउटडोर लाइटिंग हो गई, HDR हो गया, बैकग्राउंड बहुत हार्श लाइटिंग है उसमें कंडीशन हो गई, सबको अच्छे से ट्यून करके रखा है, तो कोई भी दिक्कत कैमरा में नहीं है। बस यार ये जो अल्ट्रा वाइड है उसको 13 मेगापिक्सल का करना चाहिए था और मैक्रो वाला एटलीस्ट यार 5 मेगापिक्सल का वो टेलीफोटो नोट 10 प्रो वाला वो देते तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे मेरे ख्याल से रहता है यार सेटअप, तो मजा आ जाता। बाकी इसके अंदर हाँ वीडियो बैकग्राउंड वाला वोके मोड वगैरह और ये एनी इमोजी वाला यार इसके अंदर फीचर जो है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है, तो फीचर रिच आपको ये MIUI 12.5 मिलेगी। एंड गेमिंग फोन है तो बिना गेमिंग के LED light के ये हो नहीं सकता, तो इसमें छोटा सा इंप्लीमेंटेशन पीछे कैमरे के ऊपर दिया हुआ है, कभी कभी चलती है यार, इसको कंट्रोल करने का मुझे अभी तक सिस्टम समझ में नहीं आया, लेकिन जब चार्ज में लगाओ तो चल जाती है। अनलॉक लॉक करो तो कभी कभी आपको देखने के लिए मिलती है, जैसे कि ये अभी मैंने लॉक करा अनलॉक करा, आप देखोगे ये ब्लू कलर की यहाँ पे देखने को मिल गई, तो ये कभी कभी यार आपको ये फंक्शन देखने के लिए मिलेगा और काफी अच्छा अच्छा यहाँ पे लगता है वैसे तो। और उसी के अलावा एक चीज जैसे कि मैंने आपको बताया मिसिंग है 3.5 mm जैक। गेमिंग फोन में यार आप डिले फिर नोटिस करोगे ही अगर आप ब्लूटूथ से खेलोगे, या फिर आपको डोंगल परचेज करना पड़ेगा 3.5 mm टू टाइप C वाला, तो वो चीज़ आपको देखने को मिलेगी। बाकी एक अच्छी चीज़ ये है कि यार इसके अंदर 5000 mAh battery को फिट कर दिया इन लोगों ने और बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा फिलहाल के लिए लग रहा है और अच्छी चीज़ है यहाँ पे ये चीज़ मिलती है। एंड यहाँ पे फाइनली 67 what की चार्जिंग भी प्रोवाइड करी है Xiaomi वालों ने, तो वो भी एक बहुत ही अच्छा स्टेप है। 33 वाट से आपको थोड़ा बेटर चार्जिंग देखने के लिए मिलती है। लेकिन यार अभी भी यार Realme, Oppo, Vivo की चार्जिंग मुझे बहुत ज्यादा फास्ट लगती है। इसको चार्ज करने में एटलीस्ट 50 से 1 घंटा लग गया 5000 mAh battery को, जो कि मुझे लगता है अभी भी थोड़ा सा स्लो है। 40 मिनट के अंदर या 45 मिनट में फुल चार्ज हो जाना चाहिए था, वो चीज़ अभी तक नहीं हुई है मेरे ख्याल से। तो चार्जिंग में इंप्रूवमेंट अभी Xiaomi को और भी करने की जरूरत है। बाकी इसमें काफी सारे 5G के बैंड देखने को मिल जाते हैं, तो उसमें आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं रहेगी। UFS 3.1 सारे बेसिक्स वगैरह यहाँ पे क्लियर करे हुए हैं। अगर आप यहाँ पे प्राइस देख के चलो तो ये चाइना के अंदर ये 23,000 का लॉन्च हुआ है और इंडिया के अंदर आते आते मुझे लगता है 30,000 का ये आराम से हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर मेटल फ्रेम भी दिया हुआ है और फिर वो गेमिंग वाले ट्रिगर्स भी दिए हुए हैं। तो उसको देखते देखते अगर आप देखो Realme को जो कि आया है 27,000 में, तो मुझे नहीं लगता यार कि ये 28 से या 27 से नीचे आपको बिल्कुल भी देखने को मिलेगा। और दो वेरिएंट यहाँ पे इंडिया में आएंगे, एक Poco F3, एक ये Poco F3 GT। तो I think Poco F3 आपको 25,000 के आसपास दे देगा और ये 30,000 के आसपास दे देगा। लेकिन अगर iQOO 7 उस प्राइस रेंज में मौजूद है तो क्या आपको ये पिकअप करना चाहिए? इस पर मैं एक डिटेल वीडियो जरूर से बनाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि अभी मेरी तो चॉइस यार iQOO 7 है इसके ऊपर से। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मिलूंगा आपसे नई वीडियो में। आप बताओ कौन कौन सी वीडियो देखना चाहते हो कमेंट सेक्शन में। Take care, bye bye.